हाई फ्रेंड्स सुभे के ब्रेकफास्ट में कुछ नई तरोताजा रेसिपी बनाने की सोच रहे और समझ में नहीं आ रहा है क्या बनाए वह भी बिना सोड़ा बिना दही इंस्टेंट वाला हेल्दी नाश्ता तो चलिए सूजी से बनाते हैं आज एक मज़ेदार सी रेसिप तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी सूजी लिए है साथ में इतना ही मैं यहाँ पर पानी ले रहे हूं कह सकते हैं कटोरी या एक गरम पानी ले रहे हूं तो चलिए यहाँ पर सूजी को हमने गरम पानी में खोल कर रख दिया है अब कर लेते हैं दूसरा काम तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो उबलेवे आलू लिए हैं मीडियम साइज की आलू है और अगर आप बड़ा आलू लेते हैं तो एक ही लिजेगा और इसको यहाँ पर उसके लिए यहाँ पर एक चम्मच का इस्तमाल कर रही हो और उससे मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से आलू को उपर नीचे कर दूँगी जिससे कोई गुटलिया लंस ना रहे तो चलिए यहाँ पर मैंने अच्छे से यह आलू का एक पेस्ट बना कर रेडी कर लिया है के चली आले और बीज के साथ ही में रिश्कुट आने अवे युझा कर्या हैं साथ में एक च्पा इसके खूटकर सकते हैं दिया पति डाल दी है अच्पत्त ना हो तो आप आप तो Fitz आधा चमच रेख अधा चमच चिल्ली ऐसमरे नमक शूट के और आदा चम्मच से कम एक चोथा ही चम्मच हम यहां पर डाल रहे हैं अम चूर पाउडर और उसके बाद इन सारी जीजों को अच्छे से मिक्स दे देंगे आप चाहे तो यहां पर जीरा पाउडर भी यूज कर सकते हैं उसका भी एक अच्छा फ्लेवर इसके अंदर आएग तो आप यहां पर एक अच्छा आलू अच्छे से ग्रेट करकर निचोड कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो चलिए यहां पर हम सूजी के पेस्ट को देख लेते हैं सूजी हमारी एक साइट में रखी थी इसको अब हम यहां पर अच्छे से थोड़ा सा फेट लेंगे फेटने बच्चों के टिफिन में या शाम को डीनर में अगर कुछ हलका फुलका खाने का मनो तो आप यह हैल्दी सी रेसिपी जरूर ट्राई करें आपको बहुत पसंद आने वाली है तो इसमें हमने आलू का मिक्षर डाल के इस पेस्ट को अच्छे से यहां पर मिक्स करना है और यह पर इस बैटर की consistency देख लीजिए बिलकुल इसी तरीकी का चाहिए ना जादा पतला और ना ही जादा गाड़ा तो पेस्ट बनकर तयार है और यहां पर मैंने गैस पर एक तवा चड़ा दिया है तवे पर डालेंगे हम दो से तीन चमच तेल और उसको अच्छे से यहां पर सहरा आजिए और ऊपर से मैंने यहां पर राइ को स्प्रींख लंकल कर दिया है और साथ में यहां पर ले रही हूं फ्लेवर को इन्हैंस toxic करने के लिए कडी पत्त आप चाहते हैं आपर धनिया पत्ता भी ले सकते हैं पर फ्लेम को हमें बिल्कुल कम रखना है और उसके बाद एक छोटा चमचा बैटर का भरकर एक ही जगर डाल कर हल्का सा आप इसको फैला दीजिए फैलाते से में इबाद ध्यान रखे ना तो यह ज़्यादा पतला ही रहे और ना ही ज़्यादा मोटा बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसको यहाँ पर फैला रही हूँ तो एक बार में नाश्टे के जितने पीसिस आपके तवे पर इजली फैल जाए उतने ही फैलाने है जो आपस में चिपके ना और यह देखी जब नीचे से नाश्टा कलर चेंज कर ले उसके बाद आप इसको पलट दीजिए बहुत इजी नाश्टा है इंस्टेंट बन जाता है सुवह की भाग दोड में ना तूटता है ना फठता है ना दही है न Аईनो है और ना ही सोड़ा है घर के ही मात्र कुछ समान से यह चट पर तयार हो जाता है बस इसी तरीकी से अलट पलट कर दोनों साइड से हम इस नाश्टे को यहाँ पर अच्छा क्रिस्पी ब्राउन होने तक बढ़िया से यहाँ पर शैलो फ्राइ कर लेंगे और यह देखिए आप नाश्टे की रंगत देखे ही अंदादा लगा पर आए होंगे कि नाश्टा कितना टेस्टी और यमी बनाए मूँ में पानी आ रहा है देखकर ही तो है ना बहुत एजी सुबह की भागदोर में इस नाश्टे को बनाना और हाँ आपने ही मेरी रेसिपी कहां से बैठ कर देखिए प्लीज कमेंट बोक्स में जरूर बताना और यह देखिए गरमा गरम टेस्टी हेल्दी नाश्टा बनकर हमारा जटपट वाला तयार है फि जादा से जादा शेयर वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और ऐसी डिफ्रेंट रेसिपी के लिए और यह देखिए उपर से है क्रिस्प और अंदर से है सौप्ट एक तम यमी तो और ऐसी डिफ्रेंट रेसिपी देखने के लिए चैनल को कर लिजेगा तो मिलते हैं नई दी नई रेसिपी के साथ थैंक्स पर वाचिंग